स्टार्ट प्लस पर टेली कास्ट होने वाले सीरियन अनुपमा जोस तरह से आप देखी रहे होंगे की कैसे रुपाली गांगुली अपनी ओन स्क्रिन सासुमा अल्पना वुच के साथ बहुत ही अच्छी बॉन्ड शेर करती है अब रियल लाइफ में इनकी बॉन्ड ये ऐसी है शो के सथ पर ही खुलासा हुआ शो के मादम से टीवी पर बापसी रुपाली ने सालों बाद की है अब सथ पर सबसे ज़ादा करीब वो अल्पना की है ये बात उन्होंने का शो में भी सास दो की ये जोड़ी काफी ज़ादा मशूर है और शो के बाहर भी ये ही दोस्ती इनकी कायम है कि आपी पर अक्सर नंबर बन बने वाले शो अनुपमा की लीड रुपाली गांगुरी ने हाली में की इंटर्वियों बताया कि सबसे ज़ादा वो अल्पना की करीब है जी हाँ उन्होंने कहा है कि वो बहुत ज़ादा खास है उनकी और ये भी कालिपना बहुत अच्छी आक्टरिस है बहुत अच्छी महीला भी है वो उनकी बेहन की तरह है एक सबसक्त महीला है यानि कि बेहनों की तरह ये दोनों करते ही एक दोशे से बिवार दोस्ती है बेहनों जैसा प्यार है इन दोनों की भी इंस्टाग्राम पर ये तस्वीर शेयर करते हुए भी रपाली गांगुली ने इस बात की खुशिजाहिद की कि उन्हें सेट पर एक प्यारी से बहना मिल गई है और ये उनका कहना है कि उनके लिए बहुत ही जादा खास है मैंसे आपको पताना शाहिंगे हमारे इस रेपोर्ट में एक बार फरसे कि शो में सासु मा लीला शाह की भूमिका में दिखाई दे रही है अलपना लेकिन वनराज की मा अलपना जो बनी हुई है रुपाली के साथ हमेशा खरी शो में रहती है सासु मा बनी वो रियल लाइफ में बेहन की तरहां रहती हैं मा बनने के चलते ही टीवी से दूर हुई थी रुपाली गांगुली और इसलिए काफी जादा रुपाली गांगुली को दुबारा से जब अनुपमा के किदार में मा के भूमिका मिली तो इसमें उन्हें काफी जादा अच्छे तरीकिये से काम करने में मज़ा आया है और इसमें वो अच्छा कर भी पा रही है नेक्ष नाइन ये जुब से तरफ दिख रहे हैं